हेलो फ्रेंड्स आज किस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ पार्ट्स और कम्प्यूटर्स के बारे में हिंदी और इंग्लीज में तो चलिए शुरू करते हैं इसे कहते हैं मॉनिटर मॉनिटर मतलब होता है मॉनिटर इसे कहते हैं कीबोर्ड, कीबोर्ड मतलब होता है कुंजी पटल इसे कहते हैं माउस, माउस मतलब होता है माउस इसे कहते हैं प्रिंटर, प्रिंटर मतलब होता है छपाई अंत्र इसे कहते हैं CPU और इस अफुल फॉर्म होता है Central Processing Unit और हिंदी में भी इसे CPU कहते हैं इसे कहते हैं Scanner, Scanner मतलब होता है Scanner इसे कहते है Wave Camera, Wave Camera मतलब होता है Wave Camera इसे कहते है Pen Drive, Pen Drive मतलब होता है स्मृति शलाका इसे कहते है Joystick, Joystick मतलब होता है नियंत्रक गिलीवर इसे कहते है Speakers, Speakers मतलब होता है Speaker इसे कहते है Plotter, Plotter मतलब होता है Plotter, इसे बड़ा बड़ा विग्यापन की शपाई की जाती है इसे कहते है UPS, UPS मतलब होता है Uninterruptible Power Supply इसे कहते है Headphones, Headphones मतलब होता है Headphone इसे कहते है DVD या CD और हिंधी में कहते है Cassette इसे कहते है Motherboard, Motherboard मतलब होता है मुद्रित Circuit Board इसे कते है RAM, RAM मतलब होता है Random Assess Memory और हिंदी में भी इसे RAM कहते है इसे कते है ROM, ROM मतलब होता है Read Only Memory और हिंदी में इसे ROM कहते है इसे कते है Projector, Projector मतलब होता है Projector इसे कते है Hardix या फिर आप कह सकते हो Hardix Drive और हिंदी में इसे हार्डिक्स कहते हैं